Hello and welcome students to our YouTube channel Star Study Centre. आज के इस वीडियो में क्लास में हम लोग देखेंगे UP polytechnic entrance exam group E1 और E2 जो बायोलॉजी वर्ग से होता है और मैथ्स वर्ग से होता है, उसके लिए केमिस्ट्री यानी रसायन विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। ये सभी प्रश्न न सिर्फ महत्वपूर्ण हैं बल्कि इनके चांसेस एग्जाम में पूछे जाने के भी बनते हैं। तो चलिए आज की इस क्लास को शुरू करते हैं, लेकिन क्लास शुरू करने से पहले एक ही रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग अपनी अपनी फीस जमा कर दीजिए। जमा कैसे करते हैं, एक लाइक कर देते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं। तो चलिए, उम्मीद है कि आप सभी लोग फीस जमा करेंगे। आइए आज की क्लास को शुरू करते हैं। तो आप सभी के स्क्रीन पर सबसे पहला क्वेश्चन जाता हुआ, सबसे पहला क्वेश्चन है आप सभी के स्क्रीन पर, यहाँ पर देख सकते हैं आप सभी लोग, ये Jeecup का है, यूपी पॉलिटेक्निक संयुक्त प्रवेश परीक्षा Jeecup 2021। पहला क्वेश्चन आप सभी लोगों के स्क्रीन पर है, zinc hydro H two S O four से क्रिया करके बनाता है। जिंक सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया करके क्या बनाता है? Z N S O four plus H two या Z N S O four बनाता है, या फिर Z N S O four plus S O two plus H two O बनाता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा आप सभी का option number C is the right answer. चलिए जिंक और एच टू एस ओ फोर की रिएक्शन हम आपको दिखाते हैं। तो आप यहाँ नीचे देख रहे हैं जिंक और एच टू एस ओ फोर की रिएक्शन है। जब जिंक की रिएक्शन H two S O four से कराते हैं तो Z N S O four plus S O two और टू एच टू ओ बनता है, दो अणु जो है जल के बनते हैं। तो इसलिए इस हिसाब से ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी लोग, आप सभी के स्क्रीन पर है प्रश्न संख्या दो है, हाइड्रोजन को एकत्रित किया जाता है। हाइड्रोजन को एकत्रित किया जाता है जल के ऊपर, मरकरी के ऊपर, अल्कोहल के ऊपर, या इनमें से कोई नहीं। ये देखिए हमने ए एल सी लिखा है जो कि अल्कोहल को शॉर्ट फॉर्म में रखते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आप सभी लोगों को बताना है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, अल्कोहल के ऊपर हाइड्रोजन को एकत्रित किया जाता है। देखिए यहाँ हमने आंसर आपको दिया भी है, एकत्रित कहाँ किया जाता है, हाइड्रोजन को अल्कोहल के ऊपर एकत्रित किया जाता है। Option number C is the right answer. चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिएगा आप सभी के स्क्रीन पर है, निम्न में से कौन सा तत्व तनु एच सी एल के साथ गर्म करने पर हाइड्रोजन गैस नहीं देगा? कौन सा नहीं देगा? आप सभी का C A calcium, C U copper, M G magnesium और जेड एन जिंक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी कॉपर। तनु एच सी एल के साथ यदि गर्म कर दिया जाए तो वो हाइड्रोजन नहीं देता है। यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर बी लिखा भी है आंसर के रूप में। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर है, देखिएगा सभी लोग। हाइड्रोजन परऑक्साइड विलयन का सांद्रण निम्न में से किस विधि द्वारा प्राप्त किया जाता है या किया जाता है? हाइड्रोजन परऑक्साइड, इसका फॉर्मूला होता है एच टू ओ टू, तो इसका इस विलयन का सांद्रण निम्न में से किस विधि द्वारा किया जाता है? ठंडा करके, वाष्पन द्वारा, कम दाब पर आसवन के द्वारा या फिर इन सभी के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी का होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि हाइड्रोजन परऑक्साइड विलयन का सांद्रण ठंडा करके, वाष्पन द्वारा तथा कम दाब पर आसवन द्वारा भी किया जाता है। देखिए यहाँ option number D is the right answer. आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखेंगे सभी लोग। NaOH विलयन, सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन की उपस्थिति में क्रोमियम हाइड्रोक्साइड की क्रिया H2O2 से कराने पर पीला अवक्षेप होता है। क्या होता है पीला अवक्षेप? देखिए यहाँ पर हम क्रो की मात्रा लगाना भूल गए हैं, आप सभी लोग लिख, बोल लिख लीजिएगा। ठीक है, एक बात ध्यान रखिएगा कि पीडीएफ की कोशिश आप लोग लेने की ना करें, आप लोग जब तक अपने हाथ से नहीं लिखेंगे तब तक कुछ याद नहीं होगा। तो NaOH विलयन की उपस्थिति में क्रोमियम हाइड्रोक्साइड की रिएक्शन हाइड्रोजन परऑक्साइड से कराने पर एक पीला अवक्षेप उत्पन्न होता है, और वो अवक्षेप क्या होता है, क्या होता है आप सभी को बताना है। तो चलिए इसकी रिएक्शन को हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से रिएक्शन इसकी होती है। तो देखिएगा इसकी रिएक्शन करा दी गई है। ठीक है, NaOH की उपस्थिति में हाइड्रोजन परऑक्साइड के साथ तो क्या बना है, सोडियम क्रोमेट बना है और तीन अणु जो है जल के बने हैं। तो क्या बना है, सोडियम क्रोमेट का। तो इस क्वेश्चन का कौन सा सही आंसर होगा आप सभी का option number B is the right answer, sodium chromate का जो है पीला अवक्षेप प्राप्त होता है। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है आप सभी के स्क्रीन पर है, देखिएगा ध्यान से सभी लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स, कठोर जल से साबुन भाग इसलिए, कठोर जल से साबुन झाग इसलिए बनाते हैं क्योंकि जब साबुन को कठोर जल में डाला जाता है तब वो झाग का निर्माण करता है। और क्यों निर्माण करता है? ऑप्शन ए है ये कठोर जल में घुल जाते हैं या ये रंगहीन होते हैं, या ऑप्शन सी है उच्च वसा अम्ल के कैल्शियम व मैग्नीशियम लवण जल में घुलनशील होते हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा जल्दी से सभी लोग बताएंगे। चलिए भाई सभी लोग बताएंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उच्च वसा अम्ल के कैल्शियम व मैग्नीशियम लवण जल में घुलनशील होते हैं और यही कारण है कि कठोर जल में साबुन झाग उत्पन्न करता है।
ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। जल एक उत्तम विलायक का कार्य करता है। जल एक उत्तम सॉल्वेंट का कार्य करता है हाइड्रोजन बंध के कारण, उदासीन प्रकृति के कारण या उच्च जल बिंदु स्थिरांक के कारण या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हाई तो जल जो है वो एक उत्तम विलायक का कार्य करता है। भैया क्यों कार्य करता है? इसलिए कार्य करता है क्योंकि इसमें उच्च जल विद्युत स्थिरांक का एक गुण होता है और उच्च जल विद्युत स्थिरांक के कारण हाँ जल जो है एक उत्तम विलायक का कार्य करता है। आते हैं अगले प्रश्न पर। ऑप्शन नंबर सी इसका सही था। देखिए आप लोग आंसर भी देखते चले, ठीक है। चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखेंगे आप सभी के स्क्रीन पर है। देखिएगा भाई, नकल नहीं करेंगे क्योंकि आंसर दिख जा रहा है पहले ही, देखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट है, H two A two O two का उपयोग होता है, हाइड्रोजन पराक्साइड का उपयोग होता है। ये सारे क्वेश्चन ग्रुप ए के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ग्रुप ए के विद्यार्थी भी इसको देख सकते हैं। एच टू ओ टू का उपयोग होता है ऑक्सीकारक के रूप में, अपचायक के रूप में, विरंजक के रूप में या इनमें से सभी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा एच टू ओ टू का उपयोग इन सभी के लिए, अर्थात ऑक्सीकारक के रूप में भी, अपचायक के रूप में भी और विरंजक के रूप में भी किया जाता है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारी जल की अभिक्रिया होती है। जब भारी जल जो है उसकी अभिक्रिया होती है, भारी जल की अभिक्रिया कैसी होती है? साधारण जल की अपेक्षा तेज, साधारण जल के समान, साधारण जल से मंद या एल्कोहल से समान। तो जाहिर सी बात है जब जल भारी है तो उसकी अभिक्रिया भारी होने के कारण साधारण जल से मंद होगी। तो भारी जल की अभिक्रिया क्या होगी? साधारण जल से मध्य मंद होगी या धीमी होगी। तो सभी क्वेश्चन को आप लोग याद करते चलें और लिखते चलें। आ गया है अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या दस, हाइड्रोजन का रेडियो एक्टिव समस्थानिक है। हाइड्रोजन का रेडियो एक्टिव समस्थानिक कौन सा है? Option number C is the right answer, H one three है। अब एच वन थ्री को क्या कहते हैं? प्रोटियम ड्यूटीरियम कहते हैं या और क्या कहते हैं? आपको कमेंट में बताना है, हमको नहीं मालूम भैया, आप ही को बताना है क्योंकि हम नहीं जानते हैं कि एच वन थ्री क्या होता है। चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिएगा, कोलाइडी कणों पर आवेश होता है। कोलाइडी कणों पर आवेश होता है, यह दर्शाया जा सकता है किसके द्वारा? बाई टिंडल इफेक्ट या टिंडल प्रभाव के द्वारा या धन कण संचलन द्वारा, ब्राउनियन गति द्वारा या अपोहन द्वारा। तो देखिए टिंडल प्रभाव और धन कण संचलन और अपोहन, ये तीनों आपका सरफेस केमिस्ट्री पृष्ठ रसायन एनसीईआरटी जो है क्लास ट्वेल्थ में चैप्टर नंबर फाइव या सिक्स है, इसमें आप सभी लोगों ने पढ़ा है। और ये जो ब्राउनियन गति है इसको इसको भी आपने उसी चैप्टर के बिलोंग्स में पढ़ा है। तो आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर बताना है कि टिंडल प्रभाव द्वारा, धन कण संचलन द्वारा, ब्राउनियन गति द्वारा या फिर अपोहन द्वारा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अरे देखिए इसका आंसर देख लीजिएगा सभी लोग। तो कोलाइडी कणों पर आवेश होता है, यह दर्शाया जा सकता है टिंडल प्रभाव के द्वारा। Option A is the right answer, Tyndall effect से दर्शाया जा सकता है। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आप ही सभी के स्क्रीन पर फिर से जा रहा हुआ है जा रहा है। प्रश्न संख्या बारह है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए है लैग्यूमर, ऑप्शन ए है लैग्यूमर अधिशोषण अत्यधिक विशिष्ट होता है, वांडरवाल्स अधिशोषण उत्क्रमणीय है, ए तथा बी दोनों ऊष्माक्षेपी हैं या उपरोक्त सभी सही हैं। तो ये पृष्ठ रसायन चैप्टर का है, द्रव्य तथा उसकी अवस्थाओं से रिलेटेड भी है। तो देखिएगा इस क्वेश्चन का right answer option number D, उपरोक्त सभी सही हैं। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, स्वर्ण संख्या दर्शाती है। स्वर्ण संख्या क्या दर्शाती है? द्रव स्नेही कोलाइड की प्रतिरक्षी क्रिया को, स्वर्ण साल पर आवेश को, द्रव विरोधी कोलाइड की प्रतिरक्षी क्रिया को, साल में घुली स्वर्ण की मात्रा को। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर सभी को बताना है। देखिए द्रव स्नेही, option A is the right answer है। द्रव स्नेही कोलाइड की प्रतिरक्षी क्रिया क्या दर्शाती है? स्वर्ण संख्या दर्शाती है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। प्रश्न संख्या चौदह देखिएगा, प्रकाश का विक्षेपण होता है। प्रकाश का विक्षेपण होता है विद्युत अपघटनी विलयनों में, कोलाइडी विलयनों में, विद्युत अपोहन द्वारा या विद्युत लेपन से। तो इस क्वेश्चन का क्या सही आंसर होगा? क्या सही आंसर होगा आप ही सभी को बताना है। तो देखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग बताइएगा। इस क्वेश्चन का आंसर होगा प्रश्न चौदह का, प्रकाश का विक्षेपण होता है किसमें होता है? कोलाइडी विलयनों में प्रकाश का विक्षेपण विक्षेपण होता है। यहाँ देखिए आंसर लिखा भी गया है। देखिए ये आंसर हम लिख करके नहीं लाते, लेकिन ये आंसर हम लिख करके इसलिए लाए हुए हैं क्योंकि क्या है ना कि जब ये आंसर लिखे होते हैं तो आपको पीडीएफ देने में बहुत आसानी होती है। तो यही आंसर इसी के फॉर्म में आपको पीडीएफ दे दिया जाएगा। तो प्रश्न संख्या चौदह है, निम्न में से कौन सा पायसी कारक नहीं है? निम्न में से कौन सा पायसी कारक नहीं है? गोंद, अगार अगार, साबुन या सभी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी सभी, क्योंकि पायसी कारक ना तो गोंद है, ना तो अगार अगार है, ना ही साबुन, तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, सही होगा। I hope कि आज के सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। यदि क्वेश्चन आपको समझ में ना आए हों तो आप वीडियो को डिसलाइक करेंगे और कमेंट में क्या समझ में नहीं आया है लिख भेजेंगे, और यदि समझ में आया हो तो फीस जमा कर देंगे। मिलते हैं कल की नई क्लास में। जय हिंद।